असलाम लेक्शर स्टुडेंट आज नायंद का मैद का लेक्शर स्टार्ट करें तो फूरी एकसिर्म से कम्प्लीट हो जाएगी तो जैसे कि इस पूरी एकसिर्म से काम करेंगे तो पहले मैं question की statement पढ़ रहा हूं, उसको जदे समझ लिजिएगा और इसके according फिर हम solve करेंगे, और question की statement ऐसी है, कि उसने कहा है, the reminder after dividing the polynomial, कि एक polynomial को अगर हम 1 value से डिवाइड करें, उसका reminder हमारे पास के है तू पॉलिणोमिल है, statement के recording आपके पास एक polynomial है, दो value से वो divide कर रहे हैं और दोनों time different reminder दे रहे हैं, उन different conditions को use करते हैं, हमने a और b के value निकाल नहीं है, अब सबसे पहले तो आपके पास polynomial क्या है हमारे पास, polynomial है हमारे पास x square plus x cube plus ax square plus 7 और first number जिससे divide कर रहा है वो हमारे पास है x plus 1 equal to 0, तो from 1, from x plus 1 से हम value निकालेंगे, हम value निकालेंगे x की value हमारे पास आगे x is equal to minus 1, value put करते हैं, polynomial में minus 1, minus 1 का q plus a minus 1 का square plus 7, तो यहां के minus 1 plus a plus 7, ठीक है, तो यहां पहर आप देखें, a plus 6, अब उसने गाता कि जब इस value से इसे divide करते है, polynomial को, तो condition के according हमारे पास reminder क्या आ रहा है, हमारे पास reminder आ रहा है, 2B, तो first condition हमारे पास होई, यह हमारे पास reminder है, इस value का, तो a plus 6 is equal to 2B, यह हमारे पास first condition है, ठीक है, इसे हम equation का नाम भी दे सकते हैं, अगर हम इसे कहते हैं, equation 1 भी हम इसे कह सकते हैं, ठीक है, अब next, इसी polynomial को वो कहरा है, divide करना है, आपने x-2 से, इसी polynomial को, इसका मतलब है, polynomial again मैं यही लिख लेता हूँ, x-3 plus ax square plus 7, अब divide change हो गया, तो from, किस से, x-2 से, from x-2 equal to 0, यहां से x की value हमारे पास आगे, 2 polynomial में value put करते, p of 2 is equal to 2 का cube, plus a into 2 का square plus 7, तो देखे, 2 to the 8 आगया, plus 2 to the 4a, plus 7, तो यह हमारे पास आगया, 4a plus 15, यह भी हमारे पास इसका reminder है, अब इस value से जब divide गया, तो उसने हमें reminder किया दिया, और अब b plus 5, इसका मतलब है, तो second condition के according, हमारे पास यह जो reminder आगया, 4a plus 15, यह किसके इकोल आगया, यह हमारे पास according to given condition, b plus 5, b plus 5, यह हमारे पास second condition उसने given की थी, तो इसके according अगरे मैं इसको नाम देदें, equation 2 का, अब हमने calculate करना है, a और b की value, तो हमने इन दोनो equations को, equation 1, equation 2 को आपने जिस तरह मर्जी simplify कर सकते हैं, values निकाल के simplify कर सकते हैं, आप values put करके, equations को simplify कर सकते हैं, substitute करके, तो अगर आप हम इसको equilate करना चाहें, equations को equilate करके, तो उसके लिए अगर आप देखें, यह मैं करता हूँ, कि by, 4 multiply by equation 1, equation 1 को 4 से multiply करके, subtract कर देंगे equation 2 में, equation 1 यह है, इसको 4 से multiply कर रहा हूँ, 4A plus, 4, 6 ता, 24, ठीक है, equal to 4 to the 8B, इसे में separate करना equation 2, तो 4A plus 15 equal to B plus 5, B plus 5 और अगर इससे थोड़ा सा पहले इसको easy कर लेते हैं, यहाँ भी मैं कर लेता हूँ, कि इस equation में अगर आप देखें, 4A plus 15 minus 5 is equal to B, then 4A plus 10 हो जाएगा, is equal to B, इसे कह लेता equation 2, अब इसको अगर नीचे रखता हूँ, मैं आपकी सानी के लिए यह काम किया, आपको समझा आजए कि 10 is equal to B, अब सब्ट्रेक्ट, जब आप सब्ट्रेक्ट करते हैं, आपके sign change हो जाते है, sign change करेंगे minus minus minus, तो यह देखें, यह cut out हो गया, 24 में से 10 सब्ट्रेक्ट होए क्या बज़ गया, 14, और 8B में से B minus क्या हमारे पास 7B, तो यहां से इसका मतलब है 14 over 7 is equal to B, 7 to the 14, इसका मतलब है हमारे पास B की value क्या आगे, B की value हमारे पास आगे, 2, B की value हमारे पास 2 आगे, अब B की value आगे आगे तो इसी काम आप जिस मर्जी में value पूट कर सकते हैं, मैं पूट कर रहा है equation 1 में, put in equation 1, equation 1 में value पूट कर रहा हूँ, तो देखें, A plus 6 is equal to 2 into B की value हमारे पास क्या 2, तो देखें A plus 6 is equal to 224 तो A is equal to 4 minus 6 A is equal to minus 2 इसका मतलब में हमारे पास A की value आगी minus 2 और B की value आगी हमारे पास 2 तो यह हमारे पास A और B की value हो गई अब last question is exercise का हम करेंगे वो हमारे पास question number 7 है वो भी इसी base पे है थोड़ा से change है तो चेक करते हैं हमारे पास क्या है उसकी statement अगर मैं आपको बढ़के दिखा रहा हूं उसने एक polynomial दिया और the polynomial has a factor x plus 4 एक फेक्टर उसका x plus 4 और आपको बदाए फेक्टर तब होता है जर्माइंडर 0 होता है and its leaves the reminder of 36 और reminder के देरा वो 36 when divided by x minus 2 जब उसको divide करते हैं हम किसे x minus 2 से ठीक है find the values of L and M आपने किसकी value find करनी है L और M की polynomial factor एक value given reminder given है आपने L और M की यहां पे और B की value find की दिए वहां पे L और M की value find out करेंगे हम इसको question number seven का मैं आपको statement मैंने आपको समझा दी है अब इसको लिखते हैं solve out करते हैं तो सबसे पहले तो हमारे पास polynomial तो question number seven की जो polynomial है वो अगर आप दिखें बुक पे तो वह हमारे पास है x cube L x square plus mx plus 24 x cube plus L x square plus mx plus 24 ठीक है यह हमारे पास है x cube L x square plus mx plus 4 और इसका factor जो है वो कौन से x plus 4 x plus 4 इसका factor है तो from x plus 4 is equal to 0 x की value क्या आगी minus 4 value put करते हैं हम इसमें से x plus 4 की value minus 4 हम put करते है x equal to minus 4 is equal to minus 4 का cube plus L into minus 4 का square plus m into minus 4 plus 24 swallow out करते हैं यह हमारे पास होजेगा minus 64 plus 16 L minus M4 यह 4 M लिख सकते हैं आप plus 24 ठीक है तो यह हमारे पास आगे 16 L minus 4 M 24 minus 64 हमारे पास यह हमारे पास आजेगा minus 40 ठीक है minus 40 अब given condition के उसने कहा था x plus 4 इसका क्या है factor इसका मतलब है यह जो reminder हमारे पास हाया यह किसके equal होगा 16 L minus 4 M minus 40 is equal to 0 by given ठीक है तो इससे हम equation 1 कहा देंगे अब दूसरा उसरे गादा इसी polynomial को अगर हम divide करते है x minus 2 से तो reminder 36 है अब polynomial यही P of x is equal to x cube plus L x square plus M x plus 24 अब divide किसे कर रहे हम x minus 2 से तो from x minus 2 equal to 0 x is equal to 2 put करेंगे x2 is equal to 2 का cube plus L into 2 का square plus M into 2 plus 24 ठीक है तो यह हमारे पास आज़ेगा 24 और 8 हमारे पास आज़ेगा plus 32 यह भी मारे पास reminder ठीक है और इसके coding उसने reminder किसके इकवल देगा 36 के अब इसका मतलब है 4 L plus 2 M plus 32 किसके इकवल आजएगा हमारे पास 36 के by given यह भी condition है ठीक है इसको हम थोड़ा सब simplify करके इसे equation 2 का नाम देदेंगे तो इसको थोड़ा सिंप्लिफाय करते हैं simplify यह है कि constant value एक side लाके आपने right hand side पे 0 ही कर लेना है तो उसके लिए अगर आप देखें मारे पास है 4 L plus 2 M ठीक है plus 32 minus 36 equal to 0 तो 4 L plus 2 M minus 4 is equal to 0 equation 2 अब दो equations आगी same काम है हमारे पास हमने यही काम करना है कि दोने equations को simplify करना है अगर आप sign देखें तो कैसे करेंगे अब 2 M को अगर यहां भी equation 2 को 2 से multiply करेंगे 4 M बन देगा और add कर देंगे sign तो वैसे यह opposite है तो इसका मतलब है मैं यहां भी equation लगाऊंगा by 2 multiply by equation 2 plus equation 1 equation 2 को 2 से multiply करके equation 1 में से हमने क्या करते है add कर देना add इसलिए करना है कि देखें plus का वहां भी minus का तो सब्टेक्ट अटमेटिकली हो जेंगे opposite sign की वाज़े से पहले equation 2 को 2 से multiply कर रहा हूं 2 4 दा 8 L plus 2 2 दा 4 M minus 2 4 दा 8 is equal to 0 इसमें से equation 1 subtract करनी है equation 1 is 16 L minus 4 M minus 40 is equal to 0 add जब करते हैं तो आपको बदा sign change नहीं हो देखें कट हो गया 4 4 दा 16 plus 8 हमारे पास कितना हो गया 24 L और यह हो गया minus 48 equal to 0 24 L is equal to 48 उधर जागे plus L is equal to 48 over 24 L is equal to 2 L की value मारे पास क्या आगे 2 L की value 2 किसी में भी put कर ले 1 में to put कर ले 2 में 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 put कर रहा हूं तो देखें 4 L की जगा 2 plus 2 M minus 4 is equal to 0 4 to the 8 plus 2 M minus 4 is equal to 0 तो देखें 2 M plus 4 is equal to 0 तो 2 M is equal to minus 4 तो M is equal to minus 2 यह आपके पास M is equal to minus 2 L की value हमारे पास 2 और M की value भी हमारे पास क्या आगे 2 तो यह आपकी 5.3 exercise complete होगी नेक्स इंशाला दला आपको आगे 5.4 के डिलिवर करेंगे लेकिन उसके लिए आपको हमारा चैनल लाजमी subscribe करना पड़ेगा और वीडियो लाइक करनी पड़ेंगी अगर आपको समझ आ रही है अच्छे तरीके से और अगर आपको कोई problem है कोई issue आ रहा है lectures में तो आप comments में लाजमी पूछ सकते हैं